सब्सक्राइब को नमस्कार दोस्तों आज के दे हिंदू करंट फिर में आपका स्वागत है और बहुत ही सांदार ये वीडियो होने वाला है सबसे पर आप लोगों से एक रिक्वेस्ट होगी वीडियो को लाइक सेर करते रहना और आज हम तीन और चार फ्रवरी दो दिन के द अपटा दिया है ठीक है और कल मतलब हमारे प्लान है कि कल हम इसको लॉंच करेंगे तो इसमें आप लोगों का प्यार और सपोर्ट चाहिए होगा ठीक है बहुत ही सांदार बनाया है कंटेंट चलिए जो पहला टोपिक हमारा अभी क्या है जैसे आपने देखा होगा कि लद समन्द है तो वहाँ पर क्या नया चल रहा है क्या बदला वारा है कहां अलोचना हो रही है उन्ची जो को लेकर ऐसे आर्टिकल आपके काम के होते है ठीक है तो जो देहंदू के अंदर एक एडिटर रहा है था कि लदा के अंदर ऐसे बहुत सारे मुद्दे भी चल रहे है और लदाक आपको मेप भी पता होने चीए क्यों कई वार यहां से मेपिंग के बहुत सारे कुछना आते हैं कहां पे लेल ओ लदाक है कहां पे कारगिल है कहां पे जमुकस्मीर है पूरी आपको चीज़े पता होने चीए आपको पता है कि यहां पे लदाक और जो जमुकस्म आमिल किया जाने चीए ठीक है और जैसे अब यह हमारे काम का है यहां से क्या होता डारिक्ट कुस्टन आपकी प्रिलिम्स एक्जामें में आ जाएगा पहले भी बहुजदा आए यहां से जो अनुशुची आती है वहां से भोँजदा कुस्टन आए तो यह प्रीम में आ सकता है आपके लिए क्योंकि आप आपको पता होना चाहिए पांच वी ने सोची चाट यह जित्री बीएन सोची है वह उसमें क्या-kya प्रोविजन है उनके बारे में आपको पताओन चाहिए तो यहां पैं जैसे आपने दिनों सी नीज में देखा होगा कि वहां जो सामाजिका करता है इन्वार्मेंट के विचे सग्य है सोनम वांग चुंग इनका नाम तो आपने काफिश होना है ठीक है कई वार हम एथिक्स के पेपर में इनको इनका जो एक्जामपल है वो भी बताते हैं कि उन्होंने कितना अच्छा काम किया वहां पे तो वो भी इस आंदोल में सामि प्रदेश बना उसके बाद में यहां पर कई सारी चुनूतियां कई सारी समश्य देखी जिनका समधान उत्रा विवारिक दर्ष्टी कोन से नहीं देखा गया है तो इनकी मांग भी जाइज है हालांकि केंदर सरकार इस मामले को बहुत सीरियस ले रही है क्योंकि आप जानत होती है कि इन मुद्दों को आप थोड़ा गहरा इसे समझो और मेंस के एक्जाम में अच्छे कीवर्ड अच्छे आपके आइडिया आप लिख्या हुए दिया से कुछन डारिक आपकी एक्जाम में आते हैं ठीक है तो अगस 2019 में केंदर साइसी परदेश बनने के बाद में कर यह मामला उजा करें कि इसका समधान निकाला जाना चाहिए ठीक है तो यह आपकी जो सिक्स हैडूल है और आर्टिकल 244 से उसको आगे देखेंगे जो इंपोर्ट हैं हमारे लिए इसमें क्या हुरा है कि समय के साथ नोकरशाय के साथ कारगी लोड ले है या जैसे दो हिल काउंचिल के निर्वाचीत परदियो इस्तानी लोगों के बिच में यह तरकरार या जो लड़े जगड़ा है वो देखने को मिल रहा है कि इनके आपसी जो हीता है या समसे है उनको भी यहाँ पर देखा जा रहा है ठीक है और यहाँ पर हम कुछ चीजे देखें तो ले के मिलकर क्या किया था ले के अंदर ले की बात करने उन्होंने 2020 में क्या बनाए था ले एफेक्स बोडी ठीक है क्योंकि मेंस की एक जाम में जब कुछ राएगा ऐसा मुद्दा रहेगा तो आपके बास कुछ वहां किस्तानी चीजे भी पता होने चीजी कौन सा संगटन वहां दिमोक्राटिक एलाइंस मतलब यह भी वहां पर काम कर रहे हैं तो हो सकता है कई वार पॉलिटिकल मॉटिवेट भी इसे मुद्दे हो सकते हैं नो डाउट इसमें कोई सक नहीं है ठीक है दूसरी तरफ से हम जानते कि जमुक स्मिर को लेकर पाकिस्तान की पॉलिश हमेंसा के रहे ठीकि हमारे राश्टवितों को नुक्सान पहूंचे तो कई वार दो संगटाब कि इन्होंने यह मिलके बनााया is ठीक है और इसको लेकर यह समय पर एसे मुद्दे उठाते हैं ठीक है और इसके लावाज जैसे यहां पर इन्होंने क्या बता है कि यहां पर कई प्रकार के जो लक्स हैं, मुद्धें उन्होंने अपनी मांगें रखी है, मुख्यरूप से इनकी डिमांड क्या है, ठीक है, जो भी हमने अभी दोनों ओर्गौनाजिसन देखिये, ठीक है, उनकी मु पता होना चाहिए बहुत इंपोटेंट मुदे और देखो इसमें समय के साथ में क्या हो पाता है वैसे भी इनको लेकर अलगलग कबेटिया बनी है उन्होंने अपनी रिकॉमेंडेशन दिये लेकिन अभी तक मामला थोड़ा उतना सुल्सता नजर नहीं आ रहा है लेकिन आने अन्ता के मुद्दों को उठाते थे लेकिन जैसे केदर साथी प्रदेश बना तो वहां पर सिधा जो सासन है वो कहींने के नोकर साही के हाथ में आ गया तो उनकी डिमांड है उनकी जो मुद्दें उनको सही से रखाने गया इसलिए यह आंदलन चल रहे है पोजिटिव लो अबादी के रक्सा करती है यानि चटीव ने सुचे में क्या है यह विशेश कर जिसे पहले असम, मेगाले, तिरुपरा और मिजोरम राजी के जन्जाती चेतरों के परसासन के बारे में उपन्द है ठीक है इसमें देखो सवविदान में साब साब लिखा है असम, मेगाले, तिरुपरा और मिजोरम राजी के जन्जाती चेतर, इसका मतलब इनकी भी डिबांड है कि इनको भी ऐसा दर्जा दिया जाना चाहिए और यह आर्टिकल 242 चेतर के अंदर यह है ठीक है और पांच यूने सुची में क्या है अन्नुसुची तो जन्जाती चेतरों के परसास ढ़ी है आपको सबके बारे में थोड़ा थोड़ा जानना है क्योंकि बहुत सरे कुछन हर साल एक कुछन यहां से देखने को मिलता है तो यह आप अपनी तेहरी ऐसे करते हो कि यहां से दो एक कुछन पक्का है और वैसी वे अनुसुची एकुसर आतार इस साल दो बहुच तो इनको जुरूर देखना आपसे मतलब एक तरह से क्या करो कि यार प्री निकालना है मतलब मैं चाहता हूं कि आपसे में चिलेव धरीばい जो मेरे दोस्त है हमारे साथ चनल में जो जुडिवें इस्तिमाल करना और आप इंट्रोडक्शन में इस्तिमाल करें ना इसको कि छटीवी निसुची में यह आर्टिकल 247 में यह ठीक है बाद में रिकॉमेंडेशन जो आपके सजेशन है जो आपके आईडिया है ओपिनिन है पक्स विपक्स है वह आप मेंस के एक्जाम में लिख सकते हो आपके पास अच् करन के निजी पक्सकारों को अंतकरन अक्रित और सुनने गोशित कर जा सकता है इंग्लिस वाला वर्जन भी देखना अराम से ठीक है कौन सा इन में से देखो पांच वी चटी आती तो बच्चे कंफ्यूज कर जाते हैं तो यहां पर पांच वी चटी होती तो कंफ्यूज कर कर दिया ठीक इनको लेकर थोड़ा इनके माइनर डिटेल है वो जुरूर पढ़ना लक्समी कान से पढ़ना की पांच वी चटी में अंतर क्या है बैसिक अंतर क्या है ठीक कई वार हो सकता है नज्जदी की आ गया मतलब इस वाफसने पांच वी चटी दो नहीं होती तो तो जोड़ा किया था इंपोर्टेंट है इसी तरह 2022 की एकजाब में अनुसची को लेकर कुछन आ गया कि यदि किसी विशीर सेतर को भारत के सवीदान की पांच वी अनुसची के दिन लाए जाए तो निमलित कत्रों में से कौन सा एक इसके प्रणाम को सरुतम रूप से प्रति रही है तो इस कांसर आप बताऊगे 73 कुशन कांसर क्या है बिलकुल आप बताऊगे 2022 की एकजाम में आया है ठीक है तो ये आपके लिए बहुत इंपोर्टेंट हो गया ऐसे बहुत सारे में तीनी कुशन सामिल करें इसे इस लिए बोल रहा हूं कि चेप्टर आज ही पढ़ना है कभी कभी क्या करना चाहिए हमें जैसे ये टोपिक आज हिंदू न्यूजपेपर में चर्चा में रहा है तो लक्षमी कांथ बुक से थोड़ा सा एक दो पेज जो है एक पेज है मुश्किल से एक या दो पेज है उनको एक वार टटोल के देख ले कि मैं सही हू आपको लगता है कि यार ये टोपिक थोड़ा सा भी देख लेता हूं इदर से संदर बुक के रुप में या कोई गूगल कर लेता हूं तो वो चीजे फिर इस्ता ही आपके माइंड में रहेगी तो ये टोपिक बहुत इंपर्टेंट प्रियोर मेंस के साब से था आगे बढ चाहिए ठीक है तो इसके बारे में था और तो इसमें है कि असम के जो पोबितारा वने जीव हबेरने है उसमें एक सिंग वाले गेंड़े काफी है वहां पर स्पोर्टू के नीचे थोड़ शी डेटेल दीगी थी तो वहां पर एक मुझे अच्छा मिला कि ये ना पोबिता जो है वरक कीलोमेत्र के अंदर एक какие के अलगराए है लाई होगी खाने के लिए के अफे जमें के लिए वर्जाव यांपशा यहां पर सुक्विता संट देखे जारा ह्रा तो ये तो हमारे चलो practical बात थी कि ऐसा हो रहा है लेकिन अपने काम के क्या है इसके बारे में पोभीतोरा कहां पे हैं कहां पे इसके location है कौन से जीजन तुपाई जाते हैं कौन से नदी यहां पे बैती है यह सब चीजिया हमारे काम की है जैसे बरंपुतर नदी के किनारे पे है यह important होगया आपके location यहां पे ठीक है वन्य जीव अवेरने है और इसके बारे में ओडेटेल जाने तो यह बरंपुतर के दक्सिन तटपर है चारगा और आदर भूमी आवास परदान करता है पोभीतोर इसके बारे में यहां से मिल गई है लगबग आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा वन होन राइनो भी हम देख लेते हैं कि कहां पाए जाता है यह बार विशेस कर बनपुतर गाटी है उत्री बंगाल के कुछ उत्री सो में है दक्षिन नेपाल में कुछ इसो में पाए जाता है इसमें एक ही काला सिंग होता है लगबग 60 cm इसकी लंबाई होती है और तवच्छा की पड़तों के साथ एक सब्सक्त आपने देखा होगा इसकी चंबडी कितनी खटोर होती है उपर से देखा होगा कई वार ठीक है इस सारी इसकी डिटेल है आयूशन केटिगरी ही है मेरे साब से कई वार पुड़ा है यह टोपिक वैसे मैं दो तिन वार पहले भी करवा चुका हूँ लगदार अपने नोट्स में ऐसे ही टोपिक रहते हैं जो एक्जाम में आ सकते हैं प्री एक्जाम में ठीक है और इसमें देखो यहां पी डिटेल आ गई वो कि डबल सरवादिक जैसे हती कौन से मतलब राजिये में हैं तो यह आपके लिए इंपोर्टन हो जाता है कि सरवादिक जो वन राइन वो कहां पर है ठीक है इसके लावा औरंग पो भी तोरा मानस पारकों में भी बहुत अच्छे यहां पर ज्यादा पाये जाते हैं ठीक है और यहा तो यह आपको पता होना जी से काजी रंगा की बात करें तो इसके साबसे आपका यहां पर पड़ा है कि आपको आईडिया कि कुस्ण कैसा फ्रेम हो सकता है ठीक है एक कुछन और 2019 की एक्जाम में आया वह था कि यहां पर देखो कुछ खेलते हैं इस कुछन से अच्छा कु हम सीखते हैं कि कैसे आपका माइंड शेट होना चाहिए कुछना ट्रिम्ट लेते हैं 2019 की बात है तो इसा कुछन है निमलिक्त खत्रों पर हमें विचार करना है ठीक है तो इसमें की जो एसे टिक लोईन है जो एसे शेर है कहां पर प्राकरति रूप से सिर्फ भारत में पाई है ठीक है भारत में कहां पाई जाता है देखो दो कुपड़ उट वाला उन मरुस्तलों में पाई जाएगा जहां पर सीथ मरुस्तल है ठीक है सीथ मरुस्तल में तो सीथ मरुस्तल हमारे कहा है ले लदाक में पता है ठीक है तो इसका मतलब भारत में तो है ले ले लदाक में लेकिन शीथ मुरुस्तल क्या विश्वव में और कहीं भी है देखो ओर मुरुस्तल में पाए जाता है संभावना कॉमन सेंस कहता है ठीक पाए जाता है हर एक environment, ecology के साब से वहाँ के जीवजनतो होते हैं तो ओर कहाँ पर डेजट में पाए जाता है वहाँ पे दो कुप्ड़ वाले उठ खूब देखें, बरब करते हैं, बरब कहते हैं, ठीक है, देखा है, तो मैं अपनी बात करहाँ कि मैंने common sense से सही किया, कि मैंने document देखी हुई थी, कि यहाँ ऐसे खाते हैं, तो अपना वाला क्या हुआ, दो तो पक्का चला गिए, देख कांपे नेपाल दक्षन नेपाल के कुछ इसों में भी पाया जाता है हमारे पार डिटेल है एकदम यह देखो तो इस कुछन को अब हैंडल कर सकते हैं वही कैसे केवल बाहर सिर्फ भारत में नहीं पाई जाता कटके आप तीसरा वाला कटता या अपना आंसवर निकल गया दे अब लोगों लग रहा कि आज लेशन इतना अच्छा क्यों हो रहा है इतना आज मैं कुछी से कैसे बढ़ा रहा हूं पिसले तीन में इस पे टेन येर वाले पर लगा था तीन बने हो गया दिन रात एक कर दिए एक इसका आपको क्या बोलते हैं इसका आउटकों बताता हू को कि मतलब इनको त्यार करते समय करते करते क्या हूं मेरी आंके दस गई है ठीक है यह एक बड़ा आउटकम निकल का है नेगिटीव फीडवेक दे रहा हूं कि इतना काम करते करते डार्क सर्क्लिल बन गए ठीक आप आपकी बारी कि कल जब लॉंच करेंगे ना तो आप लो काफी कुछ कर चुका हूं लेकिन इसमें सपोर्ट मिलता आप लोगोंगा यह मतलब यह जो बुक है काफी दिल से जार कीगी है हालांकि उसमें त्यार करते करते मैं एक चीजा देखिए कि उसमें कुछ असूदिया मिल सकती है बहुत वारा हमने प्रूफ रेडिंग की लेक चीज बढ़रें तो यह जो इंपोटेंट है हमारा लिए मेंस की एकजाम में काम आएगा कैसे काम आएगा देखो अभी हम क्या करें जी टुटि के क्या करें अधेकस्ता कर रहें तो अच्छा इस बात का धियान रखना मैं आने वाले जैसे कल कल के बाद में क्या रहूंगा 10-15 दिन तक लगतार आपके लिए प्रिक की एक सीरीज ला रहा हूँ जिसमें आपको हर एक एंगल से बताऊंगा कि हर एक टोपिक से कहां कहां से कुछन पूजेगे हैं मतलब आपकी दिशा और एक दम फरफेक्ट हो जाएगी कर रहे हैं उसी से प्रियर निकाल सकते हैं तो वो चीज़े भी है आने वाले वक्तमी आएगे ठीक hai ठीक है तो यह ूआ-चास कर दो कर, आपके की बहुत, चारल कि नोर्व क में दाने और पुरातत्वी प्रेटन की सबलता की काहनियों के रूप में प्रजिश्ट किया जाएगा ठीक है जो कि G20 राष्टो की पहली प्रेटन कारी समगी बेठा के दुरान कच किरण में आई शुकी जा रहे है तेको यहां से ऐसा है कि कभी-कभी हो सकता है कि कुछन कैसे फ्रेम ह मेरा कोई गाटी को लेकर चचा मेरा तो ऐसे इसलिए मैंने प्रीक के साब से इनको रखा कि ऐसे कुछन आये हैं पहले तो इनको रखना ज़रूरी है और साथ में में मेंस के एक्जाम में जैसे GS3 में ये GDP में पार्ट अपना कि जो टूरिजम है इंडिस्ट्री है जितनी भ जो को आगे रखा है तो मेंस के अग्जाम में आप कोट करोंगी इंड चीजों को एक्जाम पल के रूप में ठीक है तो इसमें बहुत सारी चीजिए क्या है कि जैसे साब नोग परवरी तक क्या कर दाए जिटुनटी की पहली जो प्रेटन मंतरिश्थितरी बेटए के उसम कुसर आते हैं, तो इसमें हमारा ये भी काम है, जो आगे मैंने दे दिया है, तो यहां से भी प्रीमिय कुसर बन सकता है, तो उन्होंने सरफ स्टेट ग्रामिन प्रेटरन गाउं के रूप में नामीत किया गया था इसको, यह इंपोर्टेंट है यार, क्योंकि ऐसा कुसर आ सक तो इसमें क्या है कि भारत सामुदाई आधरीत, यह इंपोर्टेंट है कि हम जानते हैं कि हर एक सेक्टर में, जैसे हमारे जिडीप का टार्केट है कि हम आने वाले समय मितना एक एक यू करेंगे, तो उसमें हर एक जो उद्योग है या हर एक जो सेक्टर है, उसका एक बड इसमें पूरा गाउं को कहने की रोजगार मिल सकते हैं, इन चीजों में बताए गया है, जैसे हमारे बहुत सारे टूरिजम, गरामे टूरिजम विक्षित हो सकते हैं, और इसके लावा जैसे नागलेंड का ये गाउं एको टूरिजम का मोडल पेस्किया जा रहा है, ठीक है खोनमा गाउं को, तो इसे बहुत सारे हैं, नागलेंड में या मेगाले में आपने देखा होगा कौन सा एक गाउं है, वो सवस्ता का मतलब मिलंग नाम ऐसा कुछ गाउं है, आप कमेंट करके बता सकते हैं, तो मैं भी भूल गया हूँ उसको, जो एसे का सबसे सोच गाउं क्या है, सामधा एक सासिक्तिकरण और गरीबी उन्मलन के साधन के रुप में पसुत होता है, तो यह लाइने, पंच लाइने होती है, कहां इस्तिमाल करते हैं, ऐसे के पेपर में, जहां पर कोई ऐसा आप लिख रहे हो, एथिक्स में तो GS2 में, GS1 में, कहीं भी आपको लग क्या है, यह एजन्सी है, उसकी, कई वार ऐसे इक फेक्ट आएगा कि यह सुच्ट राटेशन के एजन्सी नहीं है, है, ऐसे कुछन बनेंगे, तो WISWEP जो है, World Tourism Organization, UNWTO है, United Nation के क्या है, एजन्सी है, क्या करती है, प्रमोशन के इसका, यह करती है, जैसे जो प्रेटन है, आरती विकास, हमाविसी विकास, और प्रयावनी इस्तिता के चालक के रूप में बढ़ावा देता है, और दुनिया बर में ग्यान और प्रेटन नहीं थी हो, क्यों, इसकी सारी डेटेल यहां पे, इसकी स्तापना कब हुई थी, यह सुच्ट राटसन के विशेज एजन्सी तो मैंने आपकी रिक्वेस्ट पर बदलाव कर दिया है, जैसे आप बोलते हैं यह जरता हो, और इसकी सब्स्क्राइबर षच्विए आप आप देर, करते हैं चीजों को प्रजेंट ऐसे करते हैं आप देखोगा आपको पता है कौन से चनल काम का है नहीं काम का है तो यह है कि मैं चाहता हूं कि हमारी कम्यूटी आगे बढ़े इतना मोटिवेशन मेरे लोग हमारे साथ जुड़ेंगे कुछ यहां से आर्थिक रूप से आई ज ग्रीन क्योंकि बजट में हाली में क्या हूँ था कई सारी चीजे इसको लेकर सामिल केगी तो सरकार का एक टार्गेट है कि कैसे हम अपने लक्से को आसिल करें तो बजट में बहुत सारी चीजे सामिल केगी यह कहां काम आएगा यह आपके काम आएगा GS3 में वहां पर कई डिरेक्ट ऐसे कुशन होंगे जहां पर आपको बजट और एकोनोमिक सर्वे की चीजों को लिखना पड़ेगा इंट्रोडक्शन में लिखना पड़ेगा समधान में लिखना पड़ेगा कि हाली के 2022-2022 या 2023 इसके बजट में ऐसा क्या गया ऐसा होना चाहिए आप एकोनोमि पंतरी उन्होंने बहुत सारे से पॉइंट बताएं तो इस बजट में जैसे हमने टार्गेट रगा है कि 2017 कम क्या करेंगे नेट जिरो कार्बन का लगसे हासिल करने वाले हैं 2017 उसके लिए हमें बहुत अच्छे प्रियास करने पड़ेंगे सरकार सपोर्ट करेगी सब लोग मिलकर काम करेंगे तो यह लगसे हम आसिल कर सकते हैं तो इसमें बहुत सारे कीवड है कि जिवास में इंदर की जो इंदर परता है उसको हमें कम करना है इसके लिए हमें बहुत सारे क्या करना है कि यह जो सुनकर्मन काल है जिवास में इंदर से जो जुन्यूबल एनरजी उ करने के लिए इस कदम को उठाने का लाव उठाने का उस्षर है अच्छा हमारे पास मोका है देखो अच्छे कीवर्ड है जो आपके आर्टिकल में जिनको आप मेंस की एक्जाम इस्तेमाल करना ठीक है और बजट होता है रिन्यूबल एनर्जी का चाहिए सोरुजा के उपकरणों या बेटरी के उपकरणों हम बाहर से बोज़दा आयात करते हैं जैसे इसमें हमने देखा ना लीथियम कहां से जो दक्ष्ण इमरी के रास्टर जैसे कौन से रास्टर वो अच्छेंटियम ट्राइंगल है व है एलेक्ट्रिकन महानों की ठीक है तो उनमें फाइदा होगा तो लिथिया आयम सेल निर्मान के लिए आफ से पुंजिगत वस्तोर मशिंद्री में देखो बाहर से जो चीज़े आएगी ना तो उन पर क्या करेंगे आयात पी कम कर देंगे सीमा सुल कम कर देंगे तो कि इसमें क्या होता है जैसे आपने देखा हो कि पोस्तार योजनाएं चलती है जैसे पीपी मोडल में चलती है जैसे सडकों का दिर्मान हो रहा है या कोई अन्य योजनाओं का दिर्मान हो रहा है तो सरकार अपनी तरफ से एक तरह से अनुदान या गरांट या एक तरह से क पितर न सबस्क्रेम जाएगा तो हमें कैया चाहिए इसके लिए पिहाए चाहिए या एक राज़े से दूसरे राज़े में कैसे हम पहुंचाएंगे संचाधन चाहिए तो सरकार उसके लिए पे अच्छे काम कर रही है तो जिसे पूंट ट्रबाइन खेतों में कई जिए जिस इसके लावा सोर फोटोवाल्टिक जो प्रियोजनाई है उनके अंदर भी क्या करना चाहिए विजुत आप पर अपूर्ति के दिर्माता है बेटी बंडाराने इसमें बहुत सारे आप जानते होने बेकवर्ड और फोर्वर्ड इसमें लिंकेज होते हैं आपस में जुड़ र रही है ठीक है इनमें काम चल रहा है और बंजर भूमी अपने सरकार की पॉलिश देखी होगी कई वार बहुत सारे जैसे जहां पर नहरे हैं या बंजर भूमी वहां पर शरूर जाके इसे बहुत सारे कहकी जारें उपक्रण लगए जारें इसके लावाव लदा का इसमें हमने अब भी पहले देखा कि बंजर भूमी के अपने विशाल इस और देश में क्योंकि लदाक में अच्छी सूरी के एनर्ज आती है तो वहां पर बंजर भूमी काफी जएदा मरुस्तल है तो वहां पर क्या हो सकता है प्रयाप सुरूर जाकि ऐसे उपक्रण या अच्छा अच्छा नीवे से हो सकता है तो वहां से फिर क्या होगा हमें अच्छा प्रांपती हो सकता है तो यह चीज़े काफी इसमें giev वाले इसमें बातार कि नहीं अदटार करता हूं हमारे टीद ऊन्ट आपनी पालकर न चेप्टर करें है ठीक है चेप्टर पढ़ती है आपको जळज करना है चीजों को सीकतना है की आप अपने कैसी का तो आप MCQ मेरे ट्रेम्ट ले सकते हो ठीक है वाद बूत दन्यवाद